सोचल वीडिया पर बदरी नाथ में बाबा के इस वाइरल वीडियो को लेकर भक्तों में आकरोज बाबा ने कह दिया ऐसी बात है कि बीडियो बनाने वाला सक्स भी रह गया है रान बदरीनाथ के माना में ये बाबा बदरीनाथ को बदरुदीन तो किदार नाथ को किदारुदीन कहते वे कैमरे में हुआ कैन आगे जब आप सुनेंगे तो चौक जाएंगे वीडियो बनाने वाले सक्ष न भी उठाए कई सवार दो सल मीटिया पर एक वीडियो तेजी से वाइरल हो रहा है वीडियो हिंदू के आस्ता के सबसे बड़े केंद बदरीनाथ का है जहाँ देश के पहले काउं माना में इस जित सरस्वती नदी के समीप ये बाबा घूम घूम कर लोगों को अजीब सी जानकारिया दे रहा है इस सब्सक्राइब कर रहा है बाबा की इन बातों से आने वाले हर सक्त को कोप्त भी हो रही है सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबित ये बाबा पहली बार यां दिखाई दे रहा है आखिर ये असल में है कौण ये अभी तक रहस्य बनावा है सुनिए कैसे मुगलकाल के इतियास को बदरिनाथ से जोड़ रहा है बदरिनाथ जाने वाले आस्तापत को भी पूपन बाला रोड है यहां बदरोतिन बाबा था नारायन कठ्टे में बडियूती तब यहां में नमाज पढ़ा जाता था था मुगोल और भठावो करास्ता है था पूरीना की पूरूतिन बाबा था जब आदी हूं संकरचारी का चनब तो तो कलफो विसमें तब किये वं क अब इस बाबा की इन बातों को तो सुनिए बदरीनाथ जैसे पगद्री धाम में भगवान बदरीनाथ के लिए कैसे कैसे सब्दों का परियोग कर रहा है तो सुना अपने बाबा की इस बात को बदरीनाथ में दारू और मीट की बाते कर रहा है इसकी इन बातों को रिकॉर्ड करने वाले सक्स ने इसके बारे में क्या खा आप भी सुनिए बदरीनाथ जैसे गाओं के लोग भी इस तरीके से मतलब व्योहार करेंगे अब वैसे तो बाबा आपको बता कि इतने आधरनी होते हैं जब भी हम कहीं किसी बाबा को देखते तो हम बोलते ही दान करेंगे हम बोलते ही चलो पुन्या कमाएंगे लेकिन अगर हमारी हिंदु समाज के अगर बाबा लोग ना हमारे देवी देटाओं को लोग को ऐसी सोच रखेंगे इतना अभधर टिपण ही करेंगे ना तो सच में यह बहुत ज़्यादा मतलब निंदनी है मतलब मैं तो बुलता हूँ कि मतलब ऐसे बाबाबा को तो क्या माफ करें ऐसे कि क्या बात करें अब इस तानिय लोगों ने परसासन से अनरोध किया है कि इस वीडियो का संग्यान देने का कस्ट करें और इस बाबा पर कारवाई करने का भी कस्ट करें साथ ही जितने भी सादू और बाबा ऐसे लोग बद्रिनाथ धाम की ओर आ रहे है जो सिमट में इनकी चेकिंग की जाए इनका भी सत्यापन किया जाए इनने एकी इस्तान पर जादा दिनों तक रुकने न दिया जाए क्योंकि सादू के भेस में लूट पाट की कई घटनाई भी यहाँ पर सामने आ चुकी है क्योंकि सादू कर दिया जाए